नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। मेरा नाम मीनाक्षी है और आज की video में मैं आपको pant palazzo की cutting और stitching sikhaungi. और ये video beginners के लिए है। इससे पहले जो video आई थी, इसके साथ जो कुर्ती थी उसकी मैंने video अपलोड की थी, वो भी beginners के लिए थी। वहाँ पर मैंने आपको इसकी cutting करना और stitching करना सिखाया है। तो इसमें मैं आपको उसके साथ जो pant है उसकी stitching और cutting sikhaungi. तो अगर आप पहली बार मेरी video को देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर कर दिए। सामने जो बेल बटन है उसे आपको दबाना है ताकि जैसे ही मैं video अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए और आप मेरी video को देख पाओगे। तो और video पसंद आने पर like आपको ज़रूर से करना है। आपका कोई भी क्वेश्चन हो, आपको कोई भी सजेशन हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक पेज पर मुझे क्वेश्चन कर सकते हो, तो वहाँ पर मैं सभी के रिप्लाई करती हूँ। आपको सिलाई करने में कहीं पर भी कोई दिक्कत आती है या आपका कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप मुझे वहाँ पर पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से करूँगी। तो आइए हम video बनाना शुरू करते हैं। तो मेज़रमेंट यहाँ पर हम देख लेते हैं। लंबाई है 34 और कमर है 30, हिप है 36 और मोहरी है 13। और आपको अपने हिप के हिसाब से ही यहाँ पर निशान लगाने होते हैं। तो आपके हिप यहाँ पर है 36, उसे हम डिवाइड करेंगे 4 से तो 9 आएगा, उसमें हम 1 प्लस करेंगे तो 10 आएगा। तो 10 ये वाली जो चौड़ाई है ये हमें 10 रखनी है, उसमें केवल हमें 1 प्लस करना है, ठीक, समझ लीजिए। अब ये जो ये वाली लंबाई है इधर वाली, तो ये हमें, ये भी हिप का हिसाब से ही हमें रखना है। 36 यहाँ पर हिप है, उसे हम डिवाइड करेंगे 4 से तो 9 आएगा, उसमें हम प्लस 2 करेंगे यहाँ पर। अगर आपका हैवी साइज़ है तो आप इसमें टू एंड हाफ या 3 इंच तक भी प्लस कर सकते हो। तो ये दोनों निशान आपको हिप को ध्यान में रखते हुए लगाने हैं। तो यहाँ पर मैं शुरू से आपको बताऊंगी कपड़ा किस तरह से हमें रखना है। तो ये कपड़ा मैंने इस तरह से खोल दिया है और ये कॉटन का फैब्रिक है। तो आप कपड़े को देख ले कैसे आपको रखना है। लंबाई में फ़िलहाल मैंने खोल दिया है इस तरह से और इसे मैं फोल्ड करके रख दूंगी। और ये जो किनारे वाली साइड है इधर से सीधी, ये हमारी लंबाई है और ये हमारी चौड़ाई है। ये देख लिया आप, कपड़े की चौड़ाई किधर से है और लंबाई किधर से है। तो कपड़े को मैंने ऐसे टू फोल्ड करके यहाँ पर रख दिया है इस तरह से। और ये क्योंकि साइज़ नॉर्मल है तो इसलिए मैंने कम फोल्ड किया है। अगर बहुत हैवी साइज़ है तो आपको ये पूरा ही टू फोल्ड करना पड़ेगा। तो ये आप समझ जाओगे जब मैं निशान लगाऊंगी तब आप देख लेना इसे। तो ये मैंने यहाँ पर इस तरह से फोल्ड कर दिया है कपड़े को। और कपड़े को आप हमेशा रॉन्ग साइड पर ही निशान लगाते हैं। जो सीधी साइड है वो आपको अंदर रखनी है और जो कपड़े की उल्टी साइड होती है वो आपको बाहर रखनी है और उल्टी साइड ही हम इसमें निशान लगाते हैं। तो सबसे पहले नीचे की साइड से मैं निशान लगा दूंगी, क्योंकि नीचे से हमारा कपड़ा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा होता है, तो उसे आपको सीधा करने के लिए सबसे पहले एक निशान लगाना ज़रूरी होता है। ज़रूरी नहीं निशानी लगाए आप cutting करके वो निकाल दें जो टेढ़ी मेढ़ी साइड होती है। अगर आप ये ऐसा नहीं करोगे तो फिर आपको निशान सीधे लगाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी। तो बस ये इसलिए होता है। तो मैं नीचे सबसे पहले निशान लगा दूँगी यहाँ पर ऐसे।
और अब नीचे हम फोल्ड के लिए लेंगे, क्योंकि नीचे से आपकी pant आप चौड़ा फोल्ड करते हो तो अच्छी लगती है। तो मैंने 2.5 इंच यहाँ पर फोल्ड के लिए लिया है। 2.5 इंच मैंने नीचे फोल्ड के लिए लिया है, चौड़ा अच्छा लगता है। और अब इसे मैं सीधा मिला दूंगी। मैंने कोशिश की है हर छोटी से छोटी चीज़ इसमें बताने की, फिर भी अगर आपको कहीं पर दिक्कत आती है तो मुझे आप इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हो, वहाँ पर मैं आपको समझा दूँगी। तो अब यहाँ पर हम डेढ़ इंच छोड़ करके अपनी लेंथ का निशान लगाएंगे, क्योंकि डेढ़ इंच की हम belt अलग से लगाएंगे फ्रंट में, तो इसलिए डेढ़ इंच हमने यहाँ पर कम रखा है। जब हम belt लगाएंगे तो वो डेढ़ इंच यहाँ पर पूरा हो जाएगा। ठीक है, लंबाई यहाँ पर मैंने ली है डेढ़ इंच छोड़ने के बाद, तो लंबाई का निशान मैंने यहाँ पर लगा दिया इस तरह से। अब एक साइड मैंने निशान लगा, अब दूसरी साइड भी आप डेढ़ इंच छोड़ करके लंबाई का निशान लगा ले। अब इससे क्या होता है, हमारे जो निशान है ये जो मैं अब लगा रही हूँ ये बिल्कुल सीधे लगते हैं, हल्का सा भी टेढ़ा मेढ़ा ना हो इसलिए। तो ये मैंने निशान यहाँ पर लगा दिया है सीधा, तो लंबाई का हो गया। अब यहाँ पर ये देखिए, ये जो मैंने अभी आपको पूरा हिसाब समझाया था, सारा जो हिसाब है वो हमें हिप के हिसाब से ही यहाँ पर रखना है। अब 36 हमारे हिप है, आपके जितने भी हो उसे आपको डिवाइड करना है 4 से। तो यहाँ पर 36 हिप है, उसे हम डिवाइड करेंगे 4 से तो 9 आएगा, उसमें हमने 1 प्लस कर दिया है, तो ये 10 इंच का हमने यहाँ पर निशान लगा दिया। अब ये नीचे वाला जो है 36 को डिवाइड करेंगे 4 से तो 9 आएगा, इसमें प्लस 2 करना है हमें। अगर आपका हैवी साइज़ है, काफ़ी मतलब साइज़ ज़्यादा है आपका, तो आपको यहाँ पर 2.5 या 3 इंच भी आप आराम से ले सकते हो। तो यहाँ पर मैं इसमें जो प्लस करूँगी 9 में वो 2 प्लस करूँगी, ऊपर मैंने केवल 1 इंच किया है। अब इसे मैं सीधा इस तरह से निशान लगा करके यहाँ पर ऐसे निशान लगा दूँगी। तो ये दोनों निशान समझ में आए, इस तरह से आपको रखने हैं। अब यहाँ से डेढ़ इंच हम बढ़ाएंगे ऐसे। हैवी साइज़ है तो आप इसे 2 इंच भी बढ़ा सकते हो। हैवी साइज़ के लिए, केवल नॉर्मल साइज़ के लिए बिल्कुल नहीं है ये, ठीक, केवल डेढ़ इंच ही आपको यहाँ से बढ़ाना है। अब यहाँ से ये जो आपकी चौड़ाई है इसका आप सेंटर देखिए कितना है। मान लो अगर ये 10 है तो आपको 5 में निशान लगाना है, वो मानने के लिए मैंने कहा है, ठीक। जितनी भी आपकी चौड़ाई है इसके बिल्कुल हाफ में आप ऐसे करके देख लें कि हाफ में कितना आएगा। साढ़े ग्यारह होगा ये हमारा, क्योंकि 10 इंच और डेढ़ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है। तो इसके हम हाफ में, पहले तो मैं सीधा ही निशान लगा के आपको दिखा देती हूँ, और अब इसके हम सेंटर में निशान लगा देंगे यहाँ पर, और इसी तरह से अब नीचे तक हम निशान लगा देंगे।
मैं एक बार इसे चेक कर लूँगी। अब इस निशान को ध्यान में रखते हुए नीचे तक आपको ये निशान लगा देने हैं। आप इसे नाप लीजिए कितना है और फिर इतना ही नाप करके आपको नीचे तक निशान लगा देना है। अगर आप इस तरह से बनाओगे बिल्कुल परफेक्ट आपका palazzo pant बनेगा और कभी भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी बनाने में। तो आप इसे बना करके ज़रूर देखें और ये कैसा बनाए मुझे कमेंट करके ज़रूर से आप बताएँ कि ये आपको कैसा अच्छा लगा या कहाँ पर कमी लगी आपको, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो ये मैं नीचे तक इसे मिला दूँगी इस तरह से। अब यहाँ पर जो आपकी मोहरी है, मोहरी यहाँ पर हमारी कितने थर्टीन, थर्टी हमारी, थर्टीन हमारी राउंड में मैंने इस तरह से नापी थी। तो थर्टीन का हाफ हम यहाँ पर लेंगे और हाफ पर हम यहाँ पर निशान लगा देंगे। साढ़े छः होगा, ठीक, तो साढ़े छः हमें नीचे लेना है। तो साढ़े छः का भी हम हाफ कर लेंगे क्योंकि हमें सेंटर को ध्यान में रखते हुए लगाना है। तो आप इंची टेप को फोल्ड करके देख लें और फिर यहाँ पर निशान लगा दें। तो ये यहाँ पर हमने कितना लिया, थर्टीन का हाफ लिया है हमने यहाँ पर 6.5 इंच पर ये मैंने मोहरी का निशान लगा दिया। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो, जितना चौड़ा या कम आपको पसंद है। अब इसे सीधा मैं ऊपर तक मिला दूंगी, यहाँ से भी मैं इसी तरह से मिला दूंगी। तो ये मैंने नीचे तक अब इस तरह से मिला दिया है इसे, ये हो गया। अब यहाँ से हम इस तरह से गोलाई में शेप दे देंगे इसमें। और अब यहाँ से ये जो दूरी है ये 10 इंच हमने ली थी, इसके सेंटर में हम निशान लगा देंगे 5 इंच पर और ये हम 4 इंच पर इस तरह से डाट डालेंगे। ये 4 इंच की हमें डालनी है और ये हमें 1.5 इंच चौड़ी रखनी है, तो 1.5 इंच पर आप यहाँ पे निशान लगा दें। मतलब ये टोटल होगी यहाँ से कम तो 1.5 इंच होगी, तो 1.5 इंच का आप आधा करके यहाँ पे दोनों साइड निशान लगा दें। 1 इंच की डालते हैं नॉर्मली, मैं यहाँ पे 1.5 इंच की डालती हूँ, ठीक। इस तरह से यहाँ से 1.5 इंच कम हो जाएगा हमारा जब हम इसमें ये डाट डाल देंगे। तो ये सिंपल तरीके से हमारे निशान है। ये हमारा, ये हमारा जो फ्रंट के दो साइड है वो है। अब ये देखिए, जब मैंने इसकी cutting की थी तो कैमरा ऑन नहीं था और मुझे ध्यान नहीं रहा, मैंने इसकी cutting कर दी और बाद में मुझे याद आया कि मैंने cutting, अ, कैमरा ऑन नहीं किया था, तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ दोबारा से रख करके कि मैंने सिंपल बस इसे इस तरह से यहाँ से कट कर दिया है। कभी-कभी ऐसा हो जाता है, नहीं ध्यान रहता, ठीक। और एक कट मैंने यहाँ पे लगा दिया ताकि पीछे की साइड भी सेम इसी तरह से मैं यहाँ पर डाट का निशान लगा सकूँ, क्योंकि फ्रंट में हमें दो डाट लगानी है दोनों साइड इस तरह से।
तो बस ये कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल ये कट कर देना है। और अब यहाँ पर आप इसे इस तरह से फोल्ड करके और यहाँ पर आप नाखून से इसमें केवल मार्क इस तरह से निशान लगा दें और फिर चौक से लगा दें ताकि आपको पता रहे कितना आपको फोल्ड करना है। ये आगे जब आप फोल्ड करते हो तब बहुत काम आता है। तो बाकी का जो कपड़ा है उसे मैं इस तरह से टू फोल्ड करके दोबारा से रख दूँगी। तो ये मैंने अब इसके ऊपर रख दिया है। इसे आपको अच्छे से रखना है इसके ऊपर। तो ये देखिए मैंने इसके ऊपर रख दिया है, टू फोल्ड नीचे का मैंने कपड़ा कर लिया है। अब ये जो पीछे वाली साइड है इसमें आपको कुछ नहीं करना है, बिल्कुल इसके बराबर ही आपको निशान यहाँ पर लगा देने हैं, जैसे हमारे पीछे की साइड है। ठीक, अब जो निशान हमें बढ़ाने हैं वो दूसरी साइड करने हैं, यहाँ हमें कुछ भी नहीं करना है। ये हमारा जो फ्रंट वाला है उसके बराबर ही पीछे से कटेगा। ठीक, अब यहाँ पर आते हैं हम, ये इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये आप समझ लीजिए। सबसे पहले सबसे पहले मैं यहाँ पर डेढ़ इंच पर निशान लगाऊँ, क्योंकि फ्रंट साइड में हमने डेढ़ इंच कम किया था क्योंकि हमें belt लगानी थी। अब बैक साइड में हम इसी में कपड़ा रखेंगे, उसमें मैं इलास्टिक लगाऊँगी पीछे की साइड, तो इसलिए मैंने वो वाले डेढ़ इंच यहाँ पर सबसे पहले निशान लगा दूँगी। फ्रंट में से जो कम करके लगाए थे वो, क्योंकि फ्रंट में जब हम belt लगा देंगे तो डेढ़ इंच पूरी हो जाएगी, तो बैक वाले में इसलिए मैंने डेढ़ इंच यहाँ पर लिया है। समझ गए आप, इस तरह से। अब यहाँ से मैं ढाई इंच बढ़ा दूँगी। ठीक, अब ये वाला जो है, अब देखिए आप इसमें ढाई ढाई इंच मैंने यहाँ पे बढ़ाए। अगर आप दो इंच भी यहाँ पे लोगे तो बिल्कुल परफेक्ट साइज़ का आपका बनेगा। ढाई इंच में इसलिए बताया जैसे हैवी साइज़ वाले होते हैं तो उनके लिए किसी को ढीला ढाला सा पसंद है, थोड़ा लूज़ पसंद है पहनना, तो वो ढाई इंच लगाए। अगर आप दो इंच पर भी यहाँ लोगे तो भी आपका परफेक्ट साइज़ का palazzo बनेगा, pant बनेगी और बिल्कुल भी लूज़ नहीं होगी और ना ही टाइट होगी। तो और मैंने फिटिंग सॉरी मैंने सिलाई के लिए फ्रंट वाले पार्ट में कोई मार्जिन नहीं लिया है, वो पीछे ही ले लिया। ये ढाई इंच आप लोगे और तब आप cutting करके जब बनाओगे तो आपको कहीं से भी ऐसा कोई दिक्कत नहीं आएगी। मेरे पास बहुत सारे कमेंट आए थे कि आपने फ्रंट में तो लिया नहीं है मार्जिन, तो ये पीछे ही हमने काफ़ी ले लिया है, तो हमें फ्रंट में ज़रूरत नहीं है। ठीक, अब यहाँ से केवल मैंने ढाई ढाई इंच पर ये इस तरह से निशान लगा दिया है पूरे में, नीचे तक ढाई ढाई इंच पर ऐसे मैंने पूरे में निशान लगा दिया और इसी तरह से ये शेप दे दी। ये भी नीचे तक मैं इस तरह से लगा दिया है निशान, तो ये पूरे में मैंने ढाई ढाई पर लगा दिया है। ठीक, अब यहाँ से मैं इसे आगे बढ़ा दूंगी।
अब ऊपर की साइड इलास्टिक को ध्यान में रख के आपको निशान लगाएँ। ये जो इलास्टिक है इसकी चौड़ाई वन इंच है। इलास्टिक की चौड़ाई मैं आपको इसलिए बताऊँ क्योंकि हर जगह इलास्टिक की चौड़ाई कम ज़्यादा हो सकती है। तो यहाँ पर मेरे पास वन इंच है, आपकी इलास्टिक जितनी भी हो आपको उत, उसे नाप लेना है, उस हिसाब से निशान लगा देना है। इसकी एक इंच है तो मैंने एक इंच पर निशान लगाया और हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लिया। जितनी भी आपकी इलास्टिक है उतना लेना है और उसमें हाफ इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है जो आप फोल्ड के लिए लेते हो, ठीक है। तो ये एक इंच की इलास्टिक है, मैंने डेढ़ इंच यहाँ पर लिया है। अब मुझे नीचे कमेंट करके मत कहना कि आप एक ही बार को, एक ही बात को आप चार चार बार बताते हो, बताना पड़ता है। और फिर मुझे बार बार क्वेश्चन करके लोग पूछते हैं कि आपने ये कैसे बताया, इसलिए कम मैं कोशिश करती हूँ दो तीन बार बताऊँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो अब यहाँ से मैंने दो इंच बढ़ा दिया है पीछे से, क्योंकि पीछे वाली साइड में हम दो इंच उठा करके बढ़ा करके तब निशान लगाते हैं। अब देखिए ये डेढ़ इंच मैंने फ्रंट वाले के लिए जो फ्रंट से कम किए थे, ठीक है, ये डेढ़ इंच। अब यहाँ पर डेढ़ इंच मैंने इलास्टिक के हिसाब से लिए हैं, आधा इंच ज़्यादा, इलास्टिक एक इंच की है और आधा इंच मैंने ज़्यादा ले लिया, ये वो है। अब ऊपर से दो इंच मैंने यहाँ पे और निशान लगा दिया है क्योंकि बैक साइड हमारी थोड़ी उठी हुई होती है, जब आप उठते बैठते हो तो वो खिंचाव महसूस नहीं होता है, ठीक है। इस तरह से आपको पीछे निशान लगाने हैं। बाकी ये मैंने ढाई ढाई इंच नीचे तक ले लिया है और यहाँ से मैंने हल्की सी शेप दे दी थी जैसे फ्रंट में दी थी। अब इस तरह से आपको ये बिल्कुल सिंपल तरीके से कट कर देना है। तो मैं दोनों पार्ट हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। तो साइड से मैं इस तरह से कट कर दूंगी। यहाँ से आपको आगे वाला जो पल्ला है उसके बराबर ही cutting करनी है। मेरे पास काफ़ी कमेंट आए थे कि आप इलास्टिक किस हिसाब से लेनी है, कितनी चौड़ी लेनी है, वो सब मैं इस video में आपको बताऊंगी। तो ये हो गया। अब मैं यहाँ पर मैंने ये कपड़ा लिया है, ये पॉकेट के लिए है। तो पॉकेट के लिए हम साढ़े तेरह इंच की लंबाई लेते हैं कपड़े की, ठीक है। और ऊपर से यहाँ पर साढ़े पाँच पर निशान लगाया ये, और नीचे से साढ़े छः पर। लंबाई साढ़े तेरह इंच ली है, ठीक है, ध्यान से सुनिए आप। और अब इस निशानों को हम आपस में मिला देंगे, ऊपर से साढ़े पाँच और नीचे से साढ़े छः। और यहाँ से हल्का सा हम ऐसे ही शेप दे देंगे, इसमें हल्की सी ही आपको शेप देनी है। और अब इसे मैं इस तरह से कट कर दूंगी। इस तरह से आपको पॉकेट ये दो कट करनी है। और ध्यान रखिए, देखिए मैंने बंद साइड की इधर रखी है। इस तरह से आपको बिल्कुल कपड़े को देख करके ऐसे ही cutting करनी है। बंद साइड भी है उसमें और खुली साइड मैंने cutting की है। तो दो आपको ऐसे कट कर लेने हैं। अब यहाँ से आपको आधा आधा इंच की दूरी पर ये सिलाई लगा देनी है। ये हमारा फ्रंट पार्ट है, तो इसे हम यहाँ से सिल देंगे।
ये हाफ़ इंच की दूरी है हमारी।
ये इस तरह से मैंने यहाँ पर सिल दिया है। अब ये जो बैक पार्ट है यहाँ पर भी हम इसमें सिलाई कर देंगे और इन दोनों पार्ट को हम जोड़ लेंगे। इसके साथ जो कुर्ती है उसकी पहले मैंने वीडियो अपलोड कर दी है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप वो देख लें, वो भी beginners के लिए है ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। जिन्हें बिल्कुल नहीं आता है ये वीडियो उनके लिए मैंने कोशिश की है अच्छे समझाने की। अब यहाँ पर ये देखिए आप, ये मैंने कपड़ा इस तरह से लिया, सिलाई करने के बाद आपको ऐसे खोलना है और यहाँ पर आपको सिलाई लगा देनी है। इस सिलाई से क्या होता है कि आपकी जो सिलाई है वो बिल्कुल पक्की हो जाएगी, क्योंकि pant palazzo हमारा आ, नहीं, ये सिलाई को पक्की करने के लिए है। एक सिलाई आप ऊपर से लगाओगे तो हमारी सिलाई जो है वो पक्की हो जाएगी। इसी तरह से हम पीछे वाले पार्ट में भी रेडी कर लेंगे। तो ये हमारी सिलाई यहाँ पर हो गई है। आप ये ध्यान से देखें आपको कैसे लगानी है। ये इस तरह से हमारे पास, और ये आपको दो कट करनी थी, मैंने आपको एक ही cutting करके दिखाई थी। तो अब यहाँ पे दो इंच पर हम ये निशान लगा लेंगे और यहाँ से साढ़े छः इंच पर आपको ये निशान लगाना है। इस तरह से आधा इंच पर आपको ऐसे इसे मिला देना है, आधा इंच की दूरी पर आपको ऐसे मिला देना है, ठीक है। और अब आपको इस तरह से इसे उठाना है और ऐसे रखेंगे हम। ये फ्रंट साइड है हमारे pant की और यहाँ पर इसमें आपको सिलाई कर देनी है इस निशान के ऊपर ऊपर ऐसे, और फिर इसे सीधा आपको इस तरह से सिलाई कर देनी है। एक ही पॉकेट लगा के मैं आपको बताऊंगी तो उससे आप समझ जाना, और फिर दूसरी पॉकेट में आपको आप खुद ही आराम से लगा सकते हो। तो यहाँ से अब हम कट करेंगे और ये cutting आपको सिलाई के ऊपर नहीं करनी है। और अब इसे आपको ऐसे अंदर की साइड फोल्ड कर देना है इस तरह से, और एक सिलाई आपको इसके ऊपर लगा देनी है। आप इसे पहले हाथ से अच्छे से कर लें ताकि फिनिशिंग इसमें आ जाए अच्छे से, और फिर इसके ऊपर ऊपर आपको यहाँ सिलाई लगानी है इस तरह से। यहाँ तक लाएंगे, अब दूसरी साइड तक हम इसे घुमा देंगे। तो ये सिलाई यहाँ पर हमारी ऐसे हो गई है। अब यहाँ से देखिए आप, ये वाला ये कपड़ा कुछ इस तरह से दिखेगा, मैंने आपको यहाँ पर खोल कर दिखाया। अब आपको ये अंदर की साइड ही ऐसे ही फोल्ड करना है। ये देखिए आप ध्यान से इस तरह फोल्ड करना है और नीचे से आपको इसमें सिलाई लगा देनी है। तो सिलाई आपको यहाँ से लगानी है, ये जो खुली साइड है हमारी यहाँ से, यहाँ से हम पूरे में ऐसे गोलाई में सिलाई लगा देंगे।
ये सिलाई लगा दी मैंने यहाँ पे, अब इसे मैं सीधा कर लूँगी। ये देखिए कुछ इस तरह से दिखेगा यहाँ पर। अब मैं इसे सीधा कर दूँगी और सीधा करने के बाद एक सिलाई हम यहाँ ऊपर लगाएंगे। इसके ऊपर सिलाई लगाने के बाद क्या होगा, ये सिलाई भी हमारी बिल्कुल पक्की हो जाएगी। और आप अपने पॉकेट में कुछ भी सामान रख सकते हो छोटा मोटा, और अपना मोबाइल फ़ोन वगैरह इसमें इजीली आप रख सकते हो। तो ये सिलाई निकलने का डर नहीं रहेगा हमें। ठीक है, ये सिलाई हमने लगा दी तो ये पॉकेट हमारी नीचे से बंद हो गई है। ये अब आप देख सकते हो ये कुछ इस तरह से रेडी होगी। पीछे से ये कुछ ऐसे हैं और अब ऊपर की साइड से इसमें हम सिलाई करके बंद कर देंगे। तो इससे पहले हमें डाट की ये वाली सिलाई लगानी है और फिर ऊपर से सिलाई कर देंगे तो ये बंद हो जाएगी हमारी। तो दोनों साइड मैंने इस तरह से पॉकेट लगा ली है। अब मैं यहाँ पर डाट की सिलाई कर दूँगी और ये डेढ़ इंच की हमें रखनी है इसकी चौड़ाई। जैसे जैसे मैंने बताया इस तरह से आप बना करके देखें, आपका जो pant palazzo है वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। और आपको थोड़ा लूज़ वाला चाहिए तो आप ढाई इंच लें। अगर बिल्कुल परफेक्ट मतलब थोड़ा आप टाइट सा पहनना पसंद करो, टाइट मतलब ऐसा नहीं कि आपको दिक्कत होगी, कंफर्टेबल बहुत ही अच्छे साइज़ का, तो आप केवल दो इंच भी ले सकते हो। तो शुरू में आप क्या करें, पहले ढाई इंच लेके देखें, फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको दो लेना है या ढाई लेना है। और अगर ढाई इंच भी आप लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप थोड़ा सा सिलाई में एक और, एक और ऊपर से आप सिलाई इसमें लगा देना। तो अब ऊपर की साइड से भी हम इसे बंद कर देंगे। ढाई इंच लेके फ़ायदा ये रहता है कि मान लो कभी आपको हल्का फुल्का थोड़ा लूज़ करना पड़े तो आप इजीली कर सकते हो। ये काफ़ी कंफर्टेबल बनता है, तो आप इस तरह से ज़रूर से बना के देखें। एक साइड मैंने सिलाई लगा दी, अब दूसरी साइड भी मैं ऐसे ही सिलाई लगा दूँगी। तो ये पॉकेट हमारी ऊपर से भी बंद हो गई है। तो देखिए यहाँ से कुछ इस तरह से, और जब हम बैक वाला पार्ट इसके ऊपर रखेंगे तो ये बाकी का भी हमारा पॉकेट ये पूरी हो जाएगी। तो अब यहाँ पर ये हमारा फ्रंट में हो गया, अब यहाँ पर हम belt बनाएंगे इसके लिए। तो ये इस तरह से आता है मार्केट में, ये पूरा रोल आता है और ये पेस्टिंग वाला है। यहाँ पर ये देखिए आप, इसे आप कपड़े के ऊपर रखें ऐसे करके, ये अंदर चिपकाने का है, चिपकाने वाली साइड अंदर, और इसके ऊपर आप गर्म प्रेस लगा दें, ये बिल्कुल सेट हो जाएगा, चिपक जाएगा। तो ये ज़्यादा सही रहता है। उसकी जो चौड़ाई है वो डेढ़ इंच की आती है। तो आपको इसमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। बुकरम से आप cutting करते हो तो थो-, थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी कट जाती है, तो ये परफेक्ट है, आपको ऐसे लेना चाहिए।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पर लगा दिया, ऊपर मैंने आधा इंच छोड़ा है, ये डेढ़ इंच की हमारी है और यहाँ पर डेढ़ इंच और आधा इंच अलग से, समझ गए। ये डेढ़ इंच की है तो यहाँ पर डेढ़ इंच ही लेना और आधा इंच एक्स्ट्रा लेना, मतलब दो इंच मैंने नीचे लिया है, आधा इंच मैंने ऊपर लिया, डेढ़ इंच की हमारी ये पेस्टिंग है और दो इंच मैंने नीचे लिया, समझ गए ना, ठीक ऐसे ही। और इसकी जो लंबाई है belt की, वो जो आपका pant palazzo है उसे आप नाप लें फ्रंट साइड को, इसे पूरे को, और जितनी ये है उतना ही आपको इसकी लंबाई रखनी है, ठीक है। इसके बराबर आप इसकी लंबाई लें। अब यहाँ से आपको ऐसे करना है तो आधा इंच हमारा यहाँ सिलाई में जाएगा, ये आधा इंच ऊपर हमारा फोल्ड में हो जाएगा। तो ये मैंने सीधा सिलाई कर ली है यहाँ पर इस तरह से आधा आधा इंच की दूरी पर। अब ये देखिए आपको ये ऐसे फोल्ड करना है अंदर की साइड, ये मैंने हाफ इंच यहाँ पर छोड़ा था और अब इसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे और इसमें हम सिलाई लगा देंगे इस तरह से, पूरे में सिलाई लगा देंगे। तो belt का तरीका आपको समझ में आया, जितनी आपकी चौड़ी belt है, ये डेढ़ इंच की थी तो ऊपर के साइड मैंने हाफ इंच छोड़ा था और नीचे की साइड मैंने दो इंच लिया है कपड़े में। तो हाफ इंच छोड़ करके आपको ये चिपका देनी है और फिर नीचे दो इंच लेना है। तो ये हो गया। अब ये हमारा फ्रंट पार्ट बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसमें हम बैक पार्ट लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ये बैक पार्ट मैंने लिया, ये दोनों सीधी साइड है हमारी कपड़े की। तो अब हमने ये एक दूसरे के ऊपर रखा और नीचे से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो यहाँ से आपको लेना है, बराबर से आप इसे रख दें और आधा आधा इंच की दूरी पर आप यहाँ पर सिलाई लगा दें। तो ये देखिए आप इस तरह से दोनों पार्ट को मैंने एक दूसरे के ऊपर रखा है और यहाँ पर आपको सिलाई लगानी है। और अगर आपको मेरी video पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से करें, लाइक करना ना भूलें। लाइक करने से मुझे पता चलता है कि आपको मेरी video अच्छी लग रही है, पसंद आती है। और आपका कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप मुझे पूछ सकते हो, कमेंट करके पूछ सकते हो, या फिर कमेंट में उतनी बात नहीं हो पाती, आप मुझे इंस्टाग्राम पर जा कर के फॉलो कर लें। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। लिंक आपको सभी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे मेरे, तो आप मुझे वहाँ फॉलो कर लें। और वहाँ पर आपको कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप मुझे पूछ सकते हो, वहाँ पर मैं सभी के रिप्लाई करती हूँ। तो ये देखिए यहाँ तक हमने सिलाई इसमें कर ली है। अब यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है, जो आपका पॉकेट है उसमें आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है सिलाई करते हुए। अभी मैं आपको बताऊंगी सिलाई करने के बाद। तो जो पॉकेट का मुंह होता है आगे की साइड से, उसके ऊपर आपको सिलाई नहीं करनी है, केवल पॉकेट के साइड साइड में ही आपको सिलाई करनी है। सिलाई करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी, ठीक है।
ये देखिए यहाँ पर हमारी ये पॉकेट है इस तरह से। तो पॉकेट का ध्यान रखते हुए आप अगर ऊपर से टच करोगे तो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि हमने वहाँ पे सिलाई लगाई हुई है तो उस सिलाई के दूसरी साइड तक ही आपको सिलाई लगानी है। देखिए यहाँ से इसके बिल्कुल बराबर में आपको सिलाई लगानी, इसके ऊपर आपको सिलाई नहीं लगानी है। और ऊपर जब आप इसे कपड़ा रखोगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है, कि सिलाई कहाँ हमें लगानी है। इस तरह से बिल्कुल बगल बगल में आपको इसके सिलाई लगा देनी है। तो आप इसके ऊपर जब कपड़ा रखोगे, आप उंगली से ऐसे टच करके देखोगे तो उंगली से आपको ऐसे टच करके देखना है, आपको पता चल जाएगा, ठीक। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आप चौक से निशान लगा लें ताकि आपको अंदाज़ा रहे सिलाई आपकी अच्छे से लगे। वैसे तो उंगली से आप टच करोगे तो ही आपको सही पता चल जाएगा आपको सिलाई कहाँ लगानी है, पर फिर भी अगर आपको तभी भी कोई दिक्कत होती है तो आप इसमें चौक से निशान लगा लें और फिर सिलाई लगा दें। वैसे मैंने इस video में आपको हर छोटी छोटी बात बताने की कोशिश की है जहाँ पर प्रॉब्लम आती है, जो मुझे कमेंट आते हैं। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप दोबारा से पूछ लें। तो ये देखिए यहाँ पर इस तरह से ये हमारी पॉकेट यहाँ पर रेडी होगी, बिल्कुल साइड में हल्की सी ही छोड़ करके हमें ये सिलाई लगानी होती है ऐसे। तो अब देखिए दूसरी साइड भी मैंने सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पर आपको ऊपर belt लगानी है, पीछे इलास्टिक वाली। तो इसके लिए बहुत ही बेस्ट तरीका मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए जो फ्रंट वाला है आपको एक बार ये नाप लेना है। अब मान लीजिए आपकी कमर तीस है तो ये जो फ्रंट वाला है ये हमारा पंद्रह इंच का तैयार होगा, ठीक है, पंद्रह, तो बैक वाले में भी हमें पंद्रह करना है, मैं अंदाज़ा आपको बता रही हूँ, ठीक। तो अब आपको क्या करना है, जैसे पंद्रह इंच पीछे आपको तैयार करना है तो पंद्रह इंच की आपको इलास्टिक लेनी है, उसमें से आपको दो इंच कम कर देने हैं, तो मतलब आपको तेरह इंच की इलास्टिक की लंबाई लेनी है, दो इंच छोड़ करके, ठीक है। आपकी कमर अगर थर्टी है तो फ्रंट में तो जो रेडी हुआ है ये फिफ्टीन इंच रेडी होगा, हाफ इंच रेडी होगा। तो जैसे ही ये फिफ्टीन इंच है, फिफ्टीन ही हमारा पीछे भी होना चाहिए। तो क्योंकि इलास्टिक हमें लगानी है तो इलास्टिक थोड़ी छोटी हम लगाते हैं, तो आपको केवल दो इंच कम करने हैं पंद्रह में से, तो मतलब आपको तेरह इंच की इलास्टिक लेनी है। अब समझ में आया? अभी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, वैसे मैं अपनी हर video में बताती हूँ, पर फिर भी मुझे कमेंट करके बार बार पूछते हैं कि ये कैसे आपने लिया। तो अब यहाँ पे आपको समझ आना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ से हमें क्या करना है, ये कपड़ा आपको इस तरह से फोल्ड करना है। अब यहाँ पे भी बहुत सारे लोगों को दिक्कत होती है कि हमें फोल्ड कैसे करना है, तो आप ये देखिए ऐसे। अब यहाँ से आपको इंची टेप लेना है, अब ये आपको नाप लेना है, ये दो इंच है हमारा, तो दो इंच नाप करके आपको ये कपड़े की सीधी साइड में निशान लगा रही हूँ, ये आप देखें ऐसे, क्योंकि हमारा थोड़ा हमने एक्स्ट्रा लिया था तो इसमें जो सिलाई करते हुए लोगों को प्रॉब्लम आती है, तो उसका मैं आज आपको सोल्यूशन बताती हूँ कैसे। तो सिलाई आपको सबसे पहले तो निशान लगा लेना है। अब इसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे।
अब यहाँ पर आप इस तरह से निशान को ध्यान में रखते हैं जो कि अभी हमने लगाया दो दो इंच पर, उतना ही आपको ये फोल्ड करना है। तो यहाँ पर आप पिन लगा दें ताकि आपको अंदाज़ा रहे, ठीक है। और फिर आपको ये पकड़ करके सिलाई लगा देनी है। अभी बिल्कुल स्मूथली नहीं आएगा क्योंकि हमारा कपड़ा हमने ज़्यादा लिया हुआ है, तो थोड़ा बहुत यहाँ पर ऐसे आएंगे ही चुन्नट। तो आप थोड़ा सा डाल दें अगर आपको लगता है यहाँ पे ज़रूरत है, जैसे कि मैंने यहाँ पर चुन्नट अभी हल्की सी डाली, तो इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। और वैसे भी इलास्टिक लगने के बाद कुछ भी नज़र नहीं आता है, तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है कि हमसे belt नहीं लगती है या फिर ये टेढ़ा मेढ़ा जा रहा है। तो आपको इस तरह से करना है, थोड़ा सा आप ऐसे देख लें, पिन लगा ले चाहे आप इसमें हल्का सा अंदाजे के लिए फोल्ड करके। और क्योंकि हमने निशान लगाए हुए हैं दो दो इंच पर पूरे में, तो हमें पता है ये हमें कितना फोल्ड करना है, तो इसलिए हमारी ज़्यादा टेढ़ी मेढ़ी नहीं जाएगी। और कहीं पर आपको लगता है कि आपको इसमें हल्का सा चुन्नट डालने की ज़रूरत है तो आप डाल लीजिए। देखिए थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा सा लग रहा है यहाँ पे, चुन्नट भी हल्की सी मैंने डाल दी है। तो बस सिंपल आपको इसी तरह से सिलाई करनी है। तब इसमें मैंने इलास्टिक में ऐसे सेफ्टी पिन डाली और अब इस साइड से मैं अंदर डाल दूँगी। इलास्टिक की चौड़ाई वाला आपको समझ में आया? जितना मान लो आपकी थर्टी कमर है तो फिफ्टीन फ्रंट में होगा, फिफ्टीन ये आपको बैक में रखना है और फिफ्टीन में से आपको दो कम करने हैं, मतलब जितना भी आपका बैक में आता है उसमें से आपको दो इंच कम करने हैं। और फिर हाफ हाफ इंच हमारा यहाँ पर सिलाई में चला जाएगा, तो तीन इंच हमारे टोटल कम हो जाएंगे और ये परफेक्ट आपका साइज़ आएगा, आपको बिल्कुल भी टाइट या लूज़ नहीं होगी इस तरह से अगर आप इलास्टिक लगाते हो तो। तो यहाँ पे मैंने सिलाई कर दी, ठीक है, इस तरह से चार से पाँच आपको यहाँ पर सिलाई करनी है ताकि इलास्टिक निकले ना। इसी तरह से अब यहाँ पर भी आपको बिल्कुल किनारे पर ऐसे इलास्टिक के ऊपर ये सिलाई लगानी है आपको यहाँ कोने में, ये देखिए आप बिल्कुल इस तरह से किनारे में, और सिलाई आपको ध्यान से लगानी है ताकि इलास्टिक के ऊपर ही आए। अब इसे आप इस तरह से थोड़ा सा एडजस्ट कर दें खींच करके, ताकि ये कपड़ा चारों तरफ बराबर हो, और एक सिलाई हम इसके बीच में लगा लेंगे। तो यहाँ खींच करके आपको थोड़ा सा बीच में ऐसे सिलाई लगा देनी है। तो ये सिलाई हमने यहाँ पर ऐसे लगा दी है, तो ये कुछ ऐसे दिखेगा। तो देखिए अगर हल्का सा आपका टेढ़ा मेढ़ा जा भी रहा है या आपने चुन्नट डाली है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इस तरह से आपको belt लगानी होती है, ठीक है। ऊपर से ये हमारा बिल्कुल रेडी हो गया। अब नीचे की साइड से हम इसमें सिलाई करेंगे। तो नीचे की साइड के लिए मैं आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बताऊंगी, छोटी-छोटी चीज़ों का आप ध्यान रखोगे तो आपको बहुत ही ईजिली आपकी pant तैयार हो जाएगी। अभी देखिए नीचे की साइड सबसे पहले हमें यहाँ पे हाफ इंच ऐसे फोल्ड करना है और फिर इस तरह से फोल्ड कर देना है, ठीक है। तो ये फोल्ड करते हुए अगर आपका थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा जाता है या आपको दिक्कत होती है तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो आपको ये हमने जो निशान लगाया हुआ था नीचे, ढाई इंच पर ऐसे आपको ये लेना है और नाखून से आपको दोबारा से ऐसे बिल्कुल बराबर कर लें आप। इस तरह से बराबर करके आपको देख लेना है। मैंने हल्का सा यहाँ पर नाखून लगा दिया। अब इसे आपको क्या करना है, अब ऊपर से आपको palazzo pant आपको इस तरह से लेना है कपड़े को और इसमें आप पिन लगा दें। एक बार देख लें, थोड़ा भी टेढ़ा मेढ़ा ना हो, बिल्कुल परफेक्ट आना चाहिए, ठीक है। ये देखने के लिए है। सेंटर का ध्यान में रखते हुए सेंटर में मैंने एक लगाई और फिर यहाँ से मैंने इस तरह से इसे बराबर कर दिया और फिर नीचे तक यहाँ पर ऐसे देख लिया, ठीक है। अब ये बिल्कुल बराबर। अब यहाँ से आपको कपड़ा ऐसे लेना है, ये जो निशान हमने लगाया हुआ था इसमें आप नाखून से ऐसे प्रेस कर दें, ठीक है। ये ऐसे कर दिया हमने। अब जो नाखून से हमने इस तरह से किया है, अब इसके ऊपर आपको चौक से निशान बना देना है। और ये जो निशान आपको बनाए ये फ्रंट साइड बनाना है कपड़े की, ठीक है। ये ध्यान से देखें, फ्रंट साइड करना है, अंदर की साइड नहीं करना है, जो सीधी साइड है वहाँ आपको निशान लगाना है। अब ये हाफ इंच आप ऐसे फोल्ड करोगे और फिर ऐसे फोल्ड करोगे तो ये आपको निशान यहाँ से नज़र आएगा कि आपको कितना फोल्ड करना है। बस अब सिंपल आप इसे इस तरह से सिलाई कर दें। और वैसे ये बड़ी चाल करके आपको सिलाई करनी है, मैं इसमें तुरपाई करूँगी, तुरपाई बहुत अच्छी लगती है तो यहाँ पर मैं बाद में तुरपाई कर दूँगी और ये सिलाई निकाल दूँगी, ठीक है। तो ये ऐसे है। अब मैं दोबारा से इसमें पिन लगा दूँगी और अब यहाँ से आप अपना ये नाप लें, आपकी जो मोहरी है ये कितनी चौड़ी आपको यहाँ पर रखनी है और नाप करके आप इसमें निशान लगा दें, इस तरह से निशान लगा दें यहाँ पर और फिर यहाँ पे आपको सिलाई लगानी है। अब ये देखिए यहाँ पे निशान मैंने केवल नीचे ही लगाया, पूरे में नहीं लगाया है। अगर आपको दिक्कत होती मैं ऐसी सिलाई कर दूँगी। अगर आपको और भी अच्छे कंफर्टेबल तरीके से इसमें सिलाई लगानी है तो पूरे में पहले निशान लगा ले बैठ के, उसके बाद आप उसके ऊपर सिलाई कर दें, ठीक है। वो भी तरीका अच्छा है, मैं अंदाजे से ऐसी सिलाई लगा दूँगी। और जैसे मैंने यहाँ पे ये किया है, अब इसके बाद आपको दूसरे वाला जो हमारा ये मोहरी है वो भी इसी तरह से पिन लगा के आप रख लें, ताकि आपको दोबारा से यहाँ पर अब सिलाई रोकनी ना पड़े। अब मैं सेंटर से सेंटर ही मिलना चाहिए। ये देखिए यहाँ पर हमने सेंटर तक आए। अब यहाँ से आपको कपड़ा सिलाई करते हुए नीचे तक लेके जाना है, ये इस तरह से। अब नीचे की साइड से ये वाली मोहरी में भी मैंने पिन लगाई हुई है ताकि मुझे दिक्कत ना हो यहाँ पर। और आप इसमें निशान लगा लें पहले और फिर सिलाई लगा दें। निशान लगा के आपको अच्छा लगेगा, मतलब आपके लिए इजी हो जाएगा। तो ये देखिए ये सेंटर में यहाँ पर कभी भी अगर आपका चौड़ा भी है तो आप चौड़ा नीचे से सिलाई लगा दें, पर सेंटर में आपको सिलाई चौड़ी नहीं लगानी है, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमारा बिल्कुल pant palazzo इस तरह से सिलाई हो गई है, नीचे से भी हमने सिलाई कर दी है।
तो ये कंप्लीट हो गया है कुछ इस तरह से, ठीक है। इतना आसान है pant palazzo बनाना। तो ये कुछ ऐसे दिखेगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब नहीं किया आपने मेरे चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। नोटिफिकेशन बेल भी आपको ज़रूर से दबाना है, जैसे ही नई वीडियो मैं डालूंगी तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख पाओगे। और मुझे इंस्टाग्राम पर जा कर के फॉलो कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।